वो बहुत खूबसूरत दो पंक्तियां लिखी है किसी ने कि ब्रह्मांड सारा झुक गया मुद्रा में विनय प्रणाम की, चहुओर से ध्वनि आ रही श्री राम जय जय राम की। यही तस्वीर है आज की। लेकिन आज की ये जो कहानी है वो थोड़ी सी अलग है इससे, क्योंकि आज हम आपको वो कारण बताने जा रहे हैं। सबसे पहले तो मेरे पीछे जो आप तस्वीर देख रहे हैं वो श्री विग्रह की है। हिंदू धर्म में कभी भी इस तरह की किसी भी आकृति को मूर्ति नहीं कहा जाता है, बल्कि श्री विग्रह कहा जाता है। तो श्री राम यहां पर जब आपको जिस भी तस्वीर में दिख रहे हैं, उनकी आंखों में यह पट्टी बांधी गई है। अब उनकी आंखों में जैसे ही पट्टी हटाई जाएगी, यह भी आप सभी लोगों ने सुना होगा कि उस पट्टी के हटते ही सबसे पहले कोई उनकी आंखों में नहीं देखेगा, बल्कि उन्हें दर्शन कराए जाएंगे उनके ही। यह कैसे संभव होगा? यह संभव होगा जब आप उनके सामने शीशा रखेंगे, आईना जब आप उनके सामने रखेंगे तो प्रभु को सबसे पहले अपने दर्शन होंगे। अब बात यहां पर यह सबसे पहले आती है कि प्राण प्रतिष्ठा में ऐसा तो नहीं है कि जब भी हर देवी देवता की प्राण प्रतिष्ठा की जाती है तो सबको आईना दिखाया जाता है। ये पूरी तरीके से जिसे मैं कहूं कि हर बार यह नहीं होता। हर बार प्राण प्राण प्रतिष्ठा के वक्त या हर बार आप ये भी नहीं कहेंगे कि इस तरीके से आईना रखा जाता है सामने। लेकिन यहां पर आईना क्यों रखा जाएगा सबसे पहले वो जानेंगे, और इस आईने का चटक जाना, इस आईने में दरारें आ जानी, इस आईने का टूट जाना शुभ क्यों होगा उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले एक तस्वीर आपको दिखाता हूं। इस तस्वीर में हर जगह पर आपको यह तस्वीर उपलब्ध होगी जहां पर यह बताया गया है कि क्यों जब श्री विग्रह की आंखों से जो तेज निकलेगा, जो उसमें ऊर्जा होगी, उस ऊर्जा को अगर कोई संभाल सकता है तो स्वयं श्री राम है। वो आती है ना हनुमान चालीसा में भी चौपाई की, आपन तेज संहारो आपे, अपना तेज प्रभु आप ही संभाल सकते हैं, तीनों लोक हाकते कापे। यहां पर अगर आप देखेंगे श्री राम के विग्रह को क्यों दिखाया जाएगा शीशा। हिंदू धर्म में किसी भी देवी देवता के प्राण प्रतिष्ठा करते व्यक्ति उनकी आंखों में वस्त्र बांधने के साथ साथ आईना दिखाने का विधान है। इसीलिए आप देख रहे हैं कि श्री विग्रह में उनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। माना जाता है कि प्राण प्रतिष्ठा के दौरान विग्रह मूर्ति के नेत्रों में ऊर्जा या तेज उत्पन्न होता है जो काफी असीमित वेग में होता है। यानी यह सीमित नहीं है, यह मनुष्यों के बस का नहीं है, यह हमारी हद में नहीं है, और इसीलिए यह एक असीमित वेग है। ऐसे में जब उनकी आंखों से पट्टी हटाते हैं तो उनका प्रतिबिंब यानी जो उनका रिफ्लेक्शन है वो आईने में दिखाया जाता है, जिससे वो वापस उन्हीं के पास चला जाता है। इसीलिए हनुमान चालीसा की चौपाई है कि आपहो तेज समारो आपे, तीनों लोक हाकते कापे।
जिससे वो वापस उन्हीं के पास चला जाएगा और किसी को नुकसान ना पहुंचे। इस अवस्था में कई बार आईना टूट भी जाता है। आईने का टूटना ऐसे मौकों पर काफी शुभ माना गया है, काफी शुभ माना जाता है। यही वो वजह है कि क्यों आपको श्री राम के विग्रह में इस वक्त पर भी जब वो विराजमान है, उस वक्त पर भी उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई दिखाई दे रही है। इस पट्टी को हटाया जाएगा, इसके बाद प्रभु को अपना ही प्रतिबिंब शीशे में दिखाया जाएगा और शीशे में जब प्रतिबिंब आएगा तो वो आंखों से निकली हुई जो असीमित ऊर्जा है उसे सिर्फ प्रभु ही अपने अंदर समेट सकते हैं और वही आपको रामलला के श्री विग्रह और अयोध्या में होता हुआ दिखाई देगा। क्या आपको ये जानकारी थी? अगर थी तो हमें बताइए, और अगर नहीं थी तो आपको ये जानकारी कैसी लगी उसके बारे में भी बताइएगा। जय श्री राम भी आप लिख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।